YouTube channel parikshasahpathi में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। Good evening to all of you. मैं रितु, जैसे कि आपको पता ही है, हम KVS TGT SST में कौन सा पोर्शन कर रहे हैं, इको का पोर्शन कर रहे हैं। SST का कौन सा पार्ट कर रहे हैं, इको का पार्ट कर रहे हैं। तो SST की में हम आप, आपको इको की क्लासेस मिल रही है। दो दिन दो दिन आपने पॉलिटी की थी, मंडे ट्यूसडे में आपने पॉलिटिकल का पार्ट किया था। दो दिन आपको वेडनेसडे थर्सडे में आपको इको का पार्ट मिलेगा। और जो थर्सडे तक क्या होगा, आपको इको का मिला दो दिन, और दो दिन क्या मिलेगा आपको फ्राइडे सैटरडे में आपको पॉलिटिकल का पार्ट मिलना, ज्योग्राफी सॉरी जो फ्राइडे सैटरडे होगा उसमें आपको किसका ज्योग्राफी का पार्ट मिलेगा। और जो हिस्ट्री की क्लासेस होगी कल से आपको रेगुलर क्लासेस मिलेगी। किसकी हिस्ट्री की आपकी कंटिन्यू क्लासेस चलती रहेगी। और साथ साथ आपका क्या SST के जो तीन और पार्ट है इनका भी आपको क्लासेस मिलेगी। दो दो दिन करके आपको क्लासेस मिलनी स्टार्ट हो जाएगी। दो दिन आपको इको, दो दिन पॉलिटी और दो दिन ज्योग्राफी की क्लासेस मिलेगी। और जो हिस्ट्री की क्लासेस होगी वो आपकी कंटिन्यू चलती रहेगी। तो जो क्लासेस है आप भी मिस मत करना, कंटिन्यू अपनी क्लासेस रखना। चलिए नेक्स्ट पेज पर चलते हैं। अब हम नेक्स्ट पेज पर है। अब हमारा कौन सी क्लास है, क्लास नंबर सेकंड। यह हमारी सेकंड क्लास है। क्वेश्चन कौन सी क्लास है, यह हमारी इको की सेकंड क्लास है। चलिए टाइम वेस्ट नहीं करते, अपने फर्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अब हमारा फर्स्ट क्वेश्चन क्या है, क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है हमारा। क्वेश्चन फर्स्ट में पूछा गया मानव विकास सूचकांक एच डी आई का आधार क्या है। मानव विकास सूचकांक एच डी आई का आधार क्या है? ऑप्शन ए स्वास्थ्य शिक्षा रोजगार जीवन स्तर, ऑप्शन बी स्वास्थ्य शिक्षा रोजगार, ऑप्शन सी स्वास्थ्य शिक्षा जीवन स्तर, स्वास्थ्य शिक्षा जीवन स्तर, ऑप्शन डी शिक्षा रोजगार जीवन स्तर। तो बताइए जो मानव विकास सूचकांक एच डी आई का जो आधार है वो क्या होगा? जो एच डी आई का आधार है वो क्या है? स्वास्थ्य शिक्षा जीवन स्तर। तो क्वेश्चन फर्स्ट का ऑप्शन सी क्या है? राइट आंसर है। तो जो मानव विकास सूचकांक का जो आधार है एच डी आई का वो क्या है? स्वास्थ्य शिक्षा जीवन स्तर। तो क्वेश्चन फर्स्ट का ऑप्शन सी क्या है? राइट आंसर है। क्वेश्चन फर्स्ट का ऑप्शन सी राइट आंसर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है अब हमारा क्वेश्चन नंबर सेकंड।
क्वेश्चन सेकंड में पूछा है, राज्य स्तरीय मानव विकास रिपोर्ट जारी करने वाला प्रथम राज्य है। राज्य स्तरीय मानव विकास रिपोर्ट जारी करने वाला प्रथम राज्य है। तो बताइए जो राज्य स्तरीय पर मानव विकास रिपोर्ट है जो जारी करने वाला वो राज्य पूछा गया है जिसने क्या शुरू की थी, जो पहले जो सबसे पहले क्या किया था, मानव विकास रिपोर्ट जो थी वो जारी की थी। तो कौन सा राज्य है वो, चलिए देखते हैं। Option A Kerala, option B Rajasthan, option C Madhya Pradesh, option D Uttar Pradesh. Question second का जो राज्य, क्वेश्चन सेकंड का जो राइट आंसर होगा हमारा ऑप्शन सी मध्य प्रदेश वो राज्य है जिसने सबसे पहले क्या मानव विकास रिपोर्ट जारी की थी। तो मध्य प्रदेश वो कौन सा राज्य है जिसने सर्वप्रथम मानव विकास रिपोर्ट जारी की थी। तो क्वेश्चन सेकंड का ऑप्शन सी क्या है, राइट आंसर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है अब हमारा question number third. Question number third है, संयुक्त राष्ट्र विकास कार्यक्रम यूएनडीपी की मानव विकास रिपोर्ट की तर्ज पर भारत की पहली मानव विकास रिपोर्ट कब जारी किया गया? संयुक्त राष्ट्र विकास कार्यक्रम यूएनडीपी की मानव विकास रिपोर्ट की तर्ज पर भारत की पहली मानव विकास रिपोर्ट थी वो कब जारी की गई? तो बताइए जो भारत की पहली मानव विकास रिपोर्ट थी वो कब जारी की, और जो सबसे पहले जिसने मानव विकास रिपोर्ट जारी की थी वो राज्य कौन सा था? मध्य प्रदेश था। तो अब इसमें पूछा गया भारत की पहली जो मानव विकास रिपोर्ट थी वो कब जारी की गई? तो बताइए जो कौन जो भारत था उसकी जो पहली मानव विकास रिपोर्ट थी वो कब जारी की गई थी? तो कौन सी ईयर में मानव विकास रिपोर्ट किसकी, भारत की जारी की गई थी? तो ऑप्शन ए अप्रैल 2000, ऑप्शन बी अप्रैल 2001, ऑप्शन सी अप्रैल 2002, ऑप्शन डी अप्रैल 2003। तो भारत की जो मानव विकास रिपोर्ट थी, जो पहली मानव विकास रिपोर्ट थी वो कब हुई? अप्रैल 2002 में जारी की गई। तो भारत की जो मानव विकास रिपोर्ट थी पहली वो कब दर्ज हुई? अप्रैल 2002 में जारी की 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 गई। तो बताइए जो भारत की पहली मानव विकास रिपोर्ट थी वो कब जारी की गई? अप्रैल 2002 में जारी की गई। तो क्वेश्चन थर्ड का ऑप्शन सी क्या है, राइट आंसर है। और जो पहला सर्वप्रथम जो राज्य है जिसने क्या की थी, मानव विकास रिपोर्ट जारी की थी वो मध्य प्रदेश था। क्वेश्चन थर्ड का ऑप्शन सी क्या है हमारा राइट आंसर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, question four. Question number four दिया गया अब हमारा। क्वेश्चन फोर में पूछा है, यूएनडीपी की मानव विकास रिपोर्ट में भारत को किस श्रेणी में रखा गया है? यूएनडीपी की मानव विकास रिपोर्ट में भारत को किस श्रेणी में रखा गया है? तो बताइए कौन सी जो यूएनडीपी की कौन सी श्रेणी में भारत को रखा गया है, यानी कि जो मानव विकास रिपोर्ट में जो भारत की श्रेणी है वो कौन सी है, कौन सी श्रेणी में भारत को रखा गया है मानव विकास रिपोर्ट में। चलिए देखते हैं कौन सी श्रेणी में भारत को रखा गया। ऑप्शन ए अब हमारा उच्च मानव विकास श्रेणी, ऑप्शन बी मध्यम मानव विकास श्रेणी, ऑप्शन सी निम्न मानव विकास श्रेणी, ऑप्शन डी अति निम्न मानव विकास श्रेणी। तो कौन सी श्रेणी में यूएनडीपी की कौन सी श्रेणी यानी कि मानव विकास रिपोर्ट में कौन सी श्रेणी में था जो भारत को रखा गया? तो कौन सी श्रेणी में भारत को रखा गया? ऑप्शन बी मध्यम मानव विकास श्रेणी में, मध्यम मानव विकास श्रेणी में भारत को रखा गया था, भारत को रखा गया है। तो मध्यम मानव मध्यम मध्यम मानव विकास श्रेणी में किसे रखा गया? भारत को रखा गया। किसकी? यूएनडीपी की, यूएनडीपी की मानव विकास रिपोर्ट में जो श्रेणी थी भारत की वो कौन सी है? मध्यम मानव विकास श्रेणी। तो क्वेश्चन फोर का ऑप्शन बी क्या है? राइट आंसर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? क्वेश्चन फाइव। क्वेश्चन फाइव में दिया गया है शैक्षिक विकास सूचकांक फरवरी 2011 के अनुसार भारत के चार उच्चतम स्थान वाले राज्य, उच्चतम स्थान वाले राज्य पूछा गया है। क्वेश्चन फिफ्थ में क्या पूछा गया? शैक्षिक विकास सूचकांक फरवरी 2011 के अनुसार भारत के चार उच्चतम स्थान वाले राज्य है। तो किसके? जो फरवरी 2011 है उसमें शैक्षिक विकास सूचकांक के अनुसार जो भारत के चार उच्चतम स्थान वाले राज्य है पूछा गया है। तो चार जो उच्चतम स्थान वाले राज्य है वे कौन कौन से हैं? चलिए देखते हैं। ऑप्शन है अब हमारा Kerala, Tamil Nadu, Punjab, Delhi. Option B Kerala, Delhi, Haryana, Punjab. Option C Kerala, Delhi, Gujarat, Maharashtra. Option D Kerala, Tamil Nadu, Paschim Bengal, Karnataka. तो जो क्वेश्चन था हमारा शैक्षिक विकास सूचकांक, शैक्षिक विकास सूचकांक फरवरी 2011 के अनुसार पूछा गया है कि भारत के जो चार उच्चतम स्थान वाले जो राज्य है वो कौन कौन से है? तो जो स्थान वाले राज्य है वो कौन से हैं? क्वेश्चन फिफ्थ का ऑप्शन ए केरल, तमिलनाडु, पंजाब, दिल्ली।
केरल, तमिलनाडु, पंजाब, दिल्ली। तो चारों के चारों राज्य क्या है? जो चारों के चारों राज्य है वे क्या है? 2011 के अनुसार 2011 के अनुसार चार उच्चतम स्थान वाले राज्य है। शैक्षिक विकास सूचकांक फरवरी 2011 के जो अनुसार है, भारत के जो चार उच्चतम स्थान वाले राज्य थे वे कौन कौन से हैं? केरल, तमिलनाडु, पंजाब, दिल्ली। तो क्वेश्चन फिफ्थ का ऑप्शन है क्या है? राइट आंसर है। क्वेश्चन फिफ्थ का ऑप्शन है, इसका राइट आंसर होगा। तो वे चार राज्य केरल, तमिलनाडु, पंजाब और दिल्ली है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। नेक्स्ट, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन है, अब हमारा question number six. Next question क्या होगा? क्वेश्चन सिक्स्थ है। क्वेश्चन सिक्स्थ में क्या दिया गया? क्वेश्चन सिक्स्थ में दिया गया बंद अर्थव्यवस्था से आप क्या समझते हैं? बंद अर्थव्यवस्था से आप क्या समझते हैं? तो बंद जो अर्थव्यवस्था हो जाएगी उससे आप क्या समझते हैं? तो चलिए बताइए, जो बंद अर्थव्यवस्था है उससे आप क्या समझते हैं? चलिए एक एक करके क्या देखेंगे, ऑप्शन देखते हैं एक एक करके। पहले हम ऑप्शन देखेंगे। पहला ऑप्शन है अब हमारा निर्यात बंद। ऑप्शन ए निर्यात बंद, ऑप्शन बी आयात निर्यात बंद, ऑप्शन सी आयात बंद, ऑप्शन डी नियंत्रित पूंजी। तो जो बंद अर्थव्यवस्था उससे आप क्या समझोगे? जो बंद अर्थव्यवस्था है उससे जो आशय है वो क्या है? जो आयात, जो आयात और निर्यात क्या हो जाएगी? बंद हो जाएगी। तो बंद अर्थव्यवस्था का मतलब है आयात निर्यात बंद होना। क्वेश्चन सिक्स्थ का ऑप्शन बी क्या है? राइट आंसर है आयात निर्यात बंद हो जाएगी। किससे? जो बंद अर्थव्यवस्था से। तो बंद अर्थव्यवस्था से आयात निर्यात बंद हो जाएगी। क्वेश्चन सिक्स्थ का ऑप्शन बी क्या है? राइट आंसर है। तो बंद अर्थव्यवस्था से मतलब है आयात निर्यात बंद होना। तो क्वेश्चन सिक्स्थ का ऑप्शन बी क्या है? राइट आंसर है। क्वेश्चन सिक्स्थ का ऑप्शन बी क्या होगा? राइट आंसर होगा। तो बंद अर्थव्यवस्था से मतलब है आयात निर्यात का बंद होना। क्वेश्चन सिक्स्थ का ऑप्शन बी राइट आंसर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है अब हमारा question number seven. Question number seven है, प्रच्छन्न बेरोजगारी एक विशेषता है। कौन सी? जो प्रच्छन्न, प्रच्छन्न बेरोजगारी एक विशेषता है।
Disguised unemployment, disguised unemployment. तो बताइए जो प्रच्छन्न बेरोजगारी है वो क्या एक विशेषता है? तो किसकी विशेषता है? कौन सी बेरोजगारी? प्रच्छन्न जो बेरोजगारी होती है वो एक विशेषता है। ऑप्शन ए उद्योग की, ऑप्शन ए उद्योग की, ऑप्शन बी व्यापार की, ऑप्शन सी कृषि की, ऑप्शन डी यातायात की। तो प्रच्छन्न जो बेरोजगारी होती है वो एक विशेषता है। तो एक विशेषता पूछी गई है, तो किसकी एक विशेषता है? कौन सी? जो प्रच्छन्न बेरोजगारी है वो एक विशेषता है। तो जो प्रच्छन्न बेरोजगारी है वो विशेषता किसकी है? क्वेश्चन सेवन का ऑप्शन सी कृषि की जो विशेषता है वो क्या है? प्रच्छन्न बेरोजगारी विशेषता है किसकी? कृषि की। तो क्वेश्चन सेवन का ऑप्शन सी राइट आंसर होगा। तो कृषि की, कृषि की विशेषता है, एक जो विशेषता है कृषि की, जो प्रच्छन्न बेरोजगारी है वो एक विशेषता है किसकी? एग्रीकल्चर की। तो क्वेश्चन सेवन का ऑप्शन सी राइट आंसर है। क्वेश्चन सेवन का ऑप्शन सी क्या है? राइट आंसर होगा। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है हमारा? Question number eight. Question number eight है, किसी देश का आर्थिक विकास निर्भर किस पर करता है? तो बताइए जो किसी देश का जो आर्थिक विकास होता है वो निर्भर किस पर करता है? कोई भी देश हो उसका जो आर्थिक विकास होगा वो किस पर निर्भर करेगा? तो बताइए जो आर्थिक विकास होता है देश का वो किस पर निर्भर करता है? तो जो देश का जो आर्थिक विकास होता है वो निर्भर करता है। चलिए देखते हैं कि क्वेश्चन जो क्वेश्चन एट है इसका जो ऑप्शन देखते हैं। ऑप्शन ए प्राकृतिक संसाधन, ऑप्शन बी पूंजी निर्माण, ऑप्शन सी बाजार का आकार, ऑप्शन डी उपयुक्त सभी। तो जो देश का जो आर्थिक विकास होता है वो निर्भर किस पर करता है? तो कोई भी देश हो, कोई सभी देश हो, तो जो उसका आर्थिक विकास होता है वो निर्भर किस पर करता है? तो देश का जो आर्थिक विकास होता है वो निर्भर करेगा किस पर? प्राकृतिक संसाधन पर, पूंजी निर्माण पर और बाजार का आकार। तीनों के तीनों पर क्या करता है? देश का जो आर्थिक विकास होता है वो निर्भर करता है। तो क्वेश्चन एट का ऑप्शन डी क्या है हमारा? उपयुक्त सभी क्या होगा? इसका राइट आंसर होगा। तो जो देश की जो आर्थिक विकास होता है वो प्राकृतिक संसाधन, पूंजी निर्माण और बाजार का आकार, तीनों के तीनों पर क्या करेगा? निर्भर करेगा। तीनों का तीनों के पर क्या निर्भर करेगा? तो देश का जो आर्थिक विकास होता है वो निर्भर करता है।
तो जो देश होता है, कोई भी देश हो तो वो किस पर निर्भर करता है? जो उसके आर्थिक विकास होते हैं वो प्राकृतिक संसाधन क्या है उस पर, और जो पूंजी होती है उस पर, और बाजार का जो आकार होता है, तीनों के तीनों पर देश का जो है आर्थिक विकास निर्भर करता है। तो क्वेश्चन एट का ऑप्शन डी क्या है? राइट आंसर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है अब हमारा question number nine. Question number nine है, भारत के किस राज्य में गरीबों का प्रतिशत सबसे अधिक है? भारत के किस राज्य में गरीबों का प्रतिशत सबसे अधिक है? तो बताइए भारत के कौन सा राज्य है जिसमें क्या है गरीबों का जो प्रतिशत है वो सबसे अधिक है, सबसे ज़्यादा गरीब पाए जाते हैं, वो राज्य कौन सा है? किसका पूछा गया? भारत का राज्य पूछा गया है जिसमें सबसे ज़्यादा क्या है गरीब है, सबसे ज़्यादा गरीब मिलते हैं। तो सबसे अधिक जो राज्य है जिसमें गरीब पाए जाते हैं वो कौन सा राज्य है पूछा गया है। तो ऑप्शन है Bihar, option B Chhattisgarh, option C Odisha, option D Jharkhand. Option D क्या है हमारा? झारखंड। तो जो इसका क्वेश्चन नाइन का जो राइट आंसर होगा हमारा, जो सबसे अधिक गरीब वाला जो राज्य है वो कौन सा है? छत्तीसगढ़। तो क्वेश्चन नाइन का ऑप्शन बी क्या है? राइट आंसर है। तो छत्तीसगढ़ में सबसे ज़्यादा गरीब पाए जाते हैं। छत्तीसगढ़ भारत का सबसे ज़्यादा गरीबी वाला क्षेत्र है जहाँ पर क्या सबसे अधिक गरीब पाए जाते हैं, जो गरीबों का जो प्रतिशत है वो सबसे ज़्यादा मिलता है। तो क्वेश्चन नाइन का ऑप्शन बी छत्तीसगढ़ इसका राइट आंसर होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं अब हम। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है अब हमारा? Question number ten. Question ten है अब हमारा, भारत में निर्धनता के स्तर का आकलन किया जाता है। क्वेश्चन टेन में पूछा गया भारत में निर्धनता के स्तर का आकलन किया जाता है। तो भारत जो है उसमें जो निर्धनता है, जो उसका स्तर है, उसका आकलन किया जाता है। तो जो उसका आकलन किया जाता है, निर्धनता है, गरीबी का जो आकलन किया जाता है वो किस आधार पर या किया जाता है, तो कैसे किया जाता है, जो आकलन होता है निर्धनता का वो कैसे किया जाता है। चलिए ऑप्शन ए अब हमारा, विभिन्न राज्यों में प्रति व्यक्ति आय के आधार पर, ऑप्शन बी परिवार की औसत आय के आधार पर, ऑप्शन सी परिवार के उपभोग व्यय के आधार पर, ऑप्शन डी देश की मलिन बस्तियों की जनसंख्या के आधार पर। तो भारत में जो निर्धनता का स्तर है वो आकलन, जो स्तर का आकलन होता है वो किया जाता है तो किस आधार पर भारत में निर्धनता के स्तर का आकलन किया जाता है? तो क्वेश्चन टेन का ऑप्शन सी क्या है? राइट आंसर है। परिवार के उपभोग व्यय के आधार पर, परिवार के उपभोग व्यय के आधार पर क्या किया जाता है? भारत में निर्धनता के स्तर का आकलन किया जाता है। तो क्वेश्चन टेन का ऑप्शन सी क्या है? राइट आंसर है। तो भारत में जो निर्धनता के स्तर का आकलन होता है वो किस बेस पर होता है? परिवार के उपभोग व्यय के आधार पर निर्धनता का आकलन किया जाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या होगा? Question number eleven, question number eleven है अब हमारा, निम्नलिखित में से कौन सा एक असमानता घटाने का उपाय नहीं है? निम्नलिखित में से कौन सा एक असमानता घटाने का उपाय नहीं है? तो बताइए, वो पूछा गया है कि चार ऑप्शन दिए गए, इनमें से कौन सा एक असमानता घटाने का जो उपाय है वो नहीं है। चलिए देखते हैं। ऑप्शन ए है अब हमारा, वो ऑप्शन ए न्यूनतम आवश्यकता कार्यक्रम, ऑप्शन बी अर्थव्यवस्था का उदारीकरण, ऑप्शन सी करारोपण, ऑप्शन डी भूमि सुधार। ऑप्शन डी क्या है? भूमि सुधार। तो इसमें पूछा गया है एक वो बताना है, क्या बताना है हमें ऑप्शन में थे एक जो है वो चूज करना है, वो ऑप्शन क्या होगा हमारा राइट आंसर होगा, जिसमें एक जो है वो असमानता घटाने का उपाय नहीं है। तो कौन सा इसमें से असमानता जो है वो घटाने का उपाय नहीं है? तो चलिए इसका जो राइट आंसर होगा क्वेश्चन इलेवन का राइट आंसर है हमारा ऑप्शन बी अर्थव्यवस्था का उदारीकरण। अर्थव्यवस्था का उदारीकरण क्या होगा इसका राइट आंसर होगा क्वेश्चन इलेवन का ऑप्शन बी। क्वेश्चन इलेवन का ऑप्शन बी क्या है? राइट आंसर है। तो अर्थव्यवस्था का उदारीकरण इसका राइट आंसर है। तो क्या जो असमानता घटाने का जो उपाय नहीं है वो क्या है? अर्थव्यवस्था का उदारीकरण। क्वेश्चन इलेवन का ऑप्शन बी राइट आंसर है, अर्थव्यवस्था का उदारीकरण इसका राइट आंसर है। क्वेश्चन इलेवन का ऑप्शन बी क्या है? राइट आंसर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नेक्स्ट क्या होगा? Question number twelve. Question twelve है, यह सत्य होगा कि भारत को परिभाषित किया जाए। यह सत्य होगा कि भारत को परिभाषित किया जाए। ऑप्शन ए एक खाद की कमी वाले अर्थव्यवस्था के रूप में।
ऑप्शन ए है एक खाद्य की कमी वाली अर्थव्यवस्था के रूप में, ऑप्शन बी एक श्रम आधिक्य वाली अर्थव्यवस्था के रूप में, ऑप्शन सी एक व्यापार आधिक्य वाली अर्थव्यवस्था के रूप में, ऑप्शन डी एक पूंजी आधिक्य वाली अर्थव्यवस्था के रूप में। तो यह सत्य होगा, क्या सत्य होगा ये कि जो भारत को परिभाषित किया जाए तो भारत को जो परिभाषित किया जाएगा वो कौन सा ऑप्शन है? ऑप्शन क्वेश्चन ट्वेल्व का जो राइट आंसर है हमारा ऑप्शन है एक श्रम, एक श्रम आधिक्य वाली अर्थव्यवस्था के रूप में। तो क्वेश्चन ट्वेल्व का ऑप्शन भी क्या है? राइट आंसर है एक श्रम आधिक्य वाली अर्थव्यवस्था के रूप में। क्वेश्चन ट्वेल्व का ऑप्शन बी राइट आंसर है एक श्रम आधिक्य वाली अर्थव्यवस्था के रूप में। तो यह सत्य होगा कि भारत को क्या किया जाए, परिभाषित किया जाए तो एक श्रम आधिक्य वाली अर्थव्यवस्था के रूप में। तो क्वेश्चन ट्वेल्व का ऑप्शन बी क्या है हमारा राइट आंसर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? Question number thirteen. Question number thirteen है अब हमारा। क्वेश्चन थर्टीन में क्या दिया गया? अल्प विकसित देशों में गरीबी का मुख्य कारण है। तो जो अल्प विकसित कौन से देश? अल्प विकसित देशों में गरीबी का मुख्य कारण है। तो जो अल्प विकसित देश है उनमें जो गरीबी है उसका मुख्य कारण क्या है, किस वजह से, किस कारण से वहाँ पर क्या है, गरीबी है, तो वो पूछा गया है। तो अल्प विकसित जो देश है, अल्प विकसित देशों में पूछा गया है, अल्प विकसित देशों में गरीबी का मुख्य कारण क्या है, किस कारण से वहाँ पर क्या है, गरीबी है। ऑप्शन ए है हमारा स्वैच्छिक निष्क्रियता, ऑप्शन ए स्वैच्छिक निष्क्रियता, ऑप्शन बी आय में असमानता, ऑप्शन सी सांस्कृतिक गतिविधियों का अभाव, ऑप्शन डी लोगों में बुद्धि का अभाव। लोगों में क्या है, बुद्धि का अभाव। तो जो क्वेश्चन थर्टी है हमारा, इसका थर्टीन का जो राइट आंसर होगा ऑप्शन बी आय में असमानता, आय में असमानता। तो जो आय में असमानता है इस वजह से क्या है, वहाँ पर अल्प जो विकसित देश होते हैं, अल्प विकसित जो देश होते हैं उनमें जो गरीबी का मुख्य कारण होता है वो आय में असमानता। सबकी आय क्या होती है, डिफरेंट होती है, जिस वजह से जो गरीब होते हैं, गरीबी का जो मुख्य कारण होता है अल्प विकसित देशों में वो आय का असमानता, यानी कि इनकम का जो सोर्स होता है, इनकम जो होती है वो असमानता होती है। किसी के पास बहुत पैसे और किसी के पास बहुत ही कम पैसे, इस वजह से जो अल्प विकसित जो देश होते हैं उनमें गरीबी का मुख्य कारण जो होता है वो आय में असमानता का कारण माना जाता है। जो मुख्य कारण होता है वो आय का, आय में असमानता का कारण होता है। तो क्वेश्चन थर्टीन का ऑप्शन बी क्या है, राइट आंसर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है अब हमारा? क्वेश्चन फोर्टीन, क्वेश्चन नंबर फोर्टीन दिया गया अब हमारा, हरित सूचकांक किसके द्वारा विकसित किया गया था? हरित सूचकांक किसके द्वारा विकसित किया गया था? जो हरित सूचकांक है वो किसके द्वारा विकसित किया गया था? कौन सा सूचकांक? हरित सूचकांक पूछा गया है। जो विकसित करने वाला था वो कौन था, किसके द्वारा ये विकसित किया गया था? जो हरित सूचकांक है वो किसके थ्रू विकसित हुआ था या किसने उसके उसे विकसित किया था? तो जो हरित सूचकांक है वो किसके द्वारा विकसित किया गया था? चलिए ऑप्शन देखते हैं। ऑप्शन ए हमारा विश्व बैंक का पर्यावरणीय एवं सामाजिक सुस्थिर विकास प्रभाग, ऑप्शन बी संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम, ऑप्शन सी संयुक्त राष्ट्र विकास कार्यक्रम, option D Kyoto protocol. Kyoto protocol. तो ब, तो बताइए जो हरित सूचकांक, कौन सा सूचकांक? हरित जो सूचकांक है वो विकसित किसके द्वारा किया गया था? हरित सूचकांक पूछा गया है इसमें, हरित सूचकांक किसके द्वारा विकसित किया गया था? Question number fourteen, question number कौन सा है हमारा? ये फोर्टीन है। तो हरित जो सूचकांक था वो किसके द्वारा विकसित किया गया था? तो वो विकसित किया गया था संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम। क्वेश्चन फोर्टीन का ऑप्शन बी संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम इसका राइट आंसर होगा। क्वेश्चन फोर्टीन का ऑप्शन बी संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम क्या इसका राइट आंसर होगा। तो जो हरित सूचकांक है वो किसके द्वारा विकसित किया गया था? तो वो विकसित किया गया था संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम के द्वारा। क्वेश्चन फोर्टीन का ऑप्शन बी राइट आंसर है, संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम इसका राइट आंसर होगा। तो हरित सूचकांक किसके द्वारा विकसित किया गया था? संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम के द्वारा विकसित किया गया था। क्वेश्चन फोर्टीन का ऑप्शन बी क्या है? राइट आंसर है, संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। अब हम question number fifteen, question number fifteen है अब हमारा, निम्नलिखित में से किसके द्वारा भ्रष्टाचार से लड़ाई के लिए नागरिकों की मार्गदर्शिका निकाली गई है? क्वेश्चन फिफ्टीन में क्या पूछा गया? निम्नलिखित में से किसके द्वारा भ्रष्टाचार से लड़ाई के लिए नागरिकों की मार्गदर्शिका निकाली गई है? तो किसके द्वारा जो है क्वेश्चन में पूछा गया है जो किसके द्वारा क्या निकाला गया, जो भ्रष्टाचार भ्रष्टाचार से जो लड़ाई के लिए नागरिकों की मार्गदर्शिका निकाली गई है।
तो बताइए जो भ्रष्टाचार से लड़ाई के लिए क्या निकाली गई, जो नागरिक थे उनकी मार्गदर्शिका निकाली गई है। लड़ाई से क्या निकाली गई है? मार्गदर्शिका निकाली गई है। ऑप्शन ए परिवार कल्याण मंत्रालय, ऑप्शन बी उपभोक्ता सहकारी समितियां, ऑप्शन सी केंद्रीय सतर्कता आयोग, option D Transparency International. Transparency International. तो क्वेश्चन फिफ्टीन का ऑप्शन सी क्या है? राइट आंसर है केंद्रीय सतर्कता आयोग। तो कौन सा? केंद्रीय सतर्कता आयोग के द्वारा, केंद्रीय सतर्कता आयोग के द्वारा भ्रष्टाचार से लड़ाई के लिए नागरिकों की मार्गदर्शिका निकाली गई है। क्वेश्चन फिफ्टीन का ऑप्शन सी क्या है? राइट आंसर है। तो किसके द्वारा? जो केंद्रीय सतर्कता आयोग के द्वारा क्या निकाली गई थी? भ्रष्टाचार से लड़ाई के लिए नागरिकों की मार्गदर्शिका निकाली गई थी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं अब हम। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट पेज। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है अब हमारा? Question number sixteen. Question number sixteen है अब हमारा, निम्न में से कौन सा मानव विकास सूचकांक में शामिल नहीं है? क्वेश्चन सिक्सटीन में पूछा गया निम्न में से कौन सा मानव विकास सूचकांक में शामिल नहीं है? तो बताइए कौन सा वो है जो किस में शामिल नहीं पूछा गया, मानव विकास सूचकांक में जो शामिल नहीं है। क्वेश्चन है हमारा, चार ऑप्शन आपको दिए गए, हमें वो ऑप्शन देखना है। वो ऑप्शन क्या होगा हमारा आंसर होगा जो मानव विकास सूचकांक में क्या नहीं है, शामिल नहीं है। चलिए ऑप्शन ए क्या है हमारा? जीवन प्रत्याशा, जीवन प्रत्याशा। ऑप्शन बी वास्तविक प्रति व्यक्ति आय, ऑप्शन सी सामाजिक असमानता, ऑप्शन डी प्रौढ़ साक्षरता, प्रौढ़ साक्षरता। तो इन चारों ऑप्शन में से कौन सा वो मानव विकास सूचकांक है जो शामिल नहीं है? किसमें? मानव विकास सूचकांक में जो शामिल नहीं है वो क्या है हमारा आंसर होगा। तो क्वेश्चन सिक्सटीन का ऑप्शन सी सामाजिक असमानता इसका राइट आंसर है। क्वेश्चन सिक्सटीन का ऑप्शन सी क्या है? राइट आंसर है। तो मानव विकास सूचकांक में सामाजिक असमानता शामिल नहीं है। सामाजिक असमानता क्या नहीं है? शामिल नहीं है। तो और जो जीवन प्रत्याशा और वास्तविक प्रति व्यक्ति आय और प्रौढ़ जो साक्षरता, ये तीनों के तीनों जो बचे हुए तीनों है, ये किस में? मानव सूचकांक में शामिल है। किस में शामिल है? मानव सूचकांक में शामिल है। मानव सूचकांक में शामिल है। जो बचे हुए तीनों है, तीनों के तीनों क्या है? शामिल है।
और जो शामिल नहीं है वो क्या है? सामाजिक असमानता जो है वो शामिल नहीं है। सामाजिक असमानता इसमें शामिल नहीं है। किसमें? मानव विकास सूचकांक में जो शामिल नहीं है वो क्या है? सामाजिक असमानता। और जो शामिल है वो है जीवन प्रत्याशा, वास्तविक प्रति व्यक्ति आय, प्रौढ़ साक्षरता। तो क्वेश्चन सिक्सटीन का जो राइट आंसर होगा हमारा ऑप्शन सी, सामाजिक असमानता इसका राइट आंसर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? क्वेश्चन सेवनटीन, क्वेश्चन नंबर सेवनटीन है अब हमारा। क्वेश्चन सेवनटीन में पूछा है, भारतीय अर्थव्यवस्था के उदारीकरण का अग्रदूत किसको कहा जाता है? क्वेश्चन सेवनटीन में क्या पूछा गया? भारतीय अर्थव्यवस्था के उदारीकरण का अग्रदूत किसको कहा जाता है? तो बताइए, जो भारतीय अर्थव्यवस्था है उनके जो उदारीकरण का जो अग्रदूत रहा है वो किसको कहा जाता है? तो किसको कहा जाता है? भारतीय अर्थव्यवस्था के उदारीकरण का अग्रदूत पूछा गया है। तो जो अग्रदूत है वो कौन था? किसका? भारतीय अर्थव्यवस्था का अग्रदूत पूछा गया है। तो किसको कहा गया है अग्रदूत? तो जो कहा गया है वो किसे कहा गया है? अग्रदूत पूछा गया है। किसका? भारतीय अर्थव्यवस्था के उदारीकरण का अग्रदूत। Option A doctor Bimal Jalan, option B doctor Manmohan Singh, option C P V Narasimha Rao, option D P Chidambaram. P Chidambaram. तो जो क्वेश्चन सेवनटीन है इसका जो राइट आंसर होगा हमारा option C P V Narasimha Rao को क्या कहा गया? पी वी नरसिम्हा राव को क्या कहा गया था? भारतीय अर्थव्यवस्था के उदारीकरण का अग्रदूत कहा गया है पीवी नरसिम्हा राव को। किसे? जो पीवी नरसिम्हा राव है उन्हें क्या कहा गया था? भारतीय। क्वेश्चन सेवनटीन है ना, सॉरी सॉरी क्वेश्चन सेवनटीन का ऑप्शन बी क्या है? राइट आंसर है। क्वेश्चन सेवनटीन का ऑप्शन बी हमारा राइट आंसर है।
क्वेश्चन सेवनटीन का ऑप्शन बी क्या है? डॉक्टर मनमोहन सिंह को, डॉक्टर मनमोहन सिंह को कहा गया है। क्वेश्चन सेवनटीन का ऑप्शन बी क्या है हमारा? राइट आंसर है। तो डॉक्टर मनमोहन सिंह को क्या कहा गया था? भारतीय अर्थव्यवस्था के उदारीकरण का अग्रदूत कहा है। किसे? जो डॉक्टर मनमोहन सिंह है उन्हें कहा गया है। तो क्वेश्चन सेवनटीन का ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा। डॉक्टर मनमोहन सिंह क्या है हमारे? अग्रदूत है, जिन्हें अग्रदूत कहा गया है। भारतीय अर्थव्यवस्था के उदारीकरण का जो अग्रदूत है वो कौन है? डॉक्टर मनमोहन सिंह। तो क्वेश्चन सेवनटीन का ऑप्शन बी क्या है? राइट आंसर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। हमारा क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, क्वेश्चन फिफ्टीन में क्वेश्चन दिया गया था। ये क्वेश्चन क्या हमारा क्वेश्चन था, निम्नलिखित में से किसके द्वारा भ्रष्टाचार से लड़ाई के लिए नागरिकों की मार्गदर्शिका निकाली गई? तो किसके द्वारा मार्गदर्शिका निकाली गई थी? तो जो मार्गदर्शिका थी वो केंद्रीय सतर्कता आयोग के द्वारा निकाली गई थी। किसके द्वारा निकाली गई थी? क्वेश्चन फिफ्टीन का ऑप्शन सी क्या है? राइट आंसर है। तो केंद्रीय सतर्कता आयोग के द्वारा मार्गदर्शिका निकाली गई थी। क्वेश्चन फिफ्टीन का ऑप्शन सी क्या होगा? इसका राइट आंसर है। तो केंद्रीय सतर्कता आयोग के द्वारा मार्गदर्शिका निकाली गई थी। क्वेश्चन फिफ्टीन का ऑप्शन सी राइट आंसर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन सिक्सटीन भी हमारा हो गया, सेवनटीन भी हमने कर लिया। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन था क्वेश्चन एटीन। क्वेश्चन नंबर अब है हमारा एटीन। क्वेश्चन एटीन में पूछा गया है, क्वेश्चन एटीन में क्या है हमारा, मानव विकास सूचकांक किसने बनाया था? मानव विकास सूचकांक किसने बनाया था? तो बताइए जो मानव विकास सूचकांक है वो किसने बनाया था? ऑप्शन ए है हमारा U N C T A D, option B A C E A N, option C I B R D, option D U N D P. तो ये आपने क्वेश्चन अभी पढ़ा भी था, पहले आपने किया था। तो मानव विकास जो सूचकांक था उसके साइड में क्या दिया गया था, हमने जब क्वेश्चन किया था यू एन डी पी की मानव विकास सूचकांक में भारत की श्रेणी पूछी गई थी ना, तो जो भारत की श्रेणी थी वो कौन सी थी? मध्यम मानव विकास सूचकांक। तो क्वेश्चन एटीन का इसमें पूछा गया है मानव विकास सूचकांक किसने बनाया था, तो किसने बनाया है? U N D P. Question eighteen का ऑप्शन डी क्या है? राइट आंसर है। तो मानव विकास जो सूचकांक था वो किसने बनाया था? यू एन डी पी ने बनाया था। क्वेश्चन एटीन का ऑप्शन डी राइट आंसर है। तो मानव विकास सूचकांक जो बनाया था वो किसने बनाया था? यू एन डी पी ने बनाया था। क्वेश्चन एटीन का ऑप्शन डी क्या है? राइट आंसर है।
क्वेश्चन एटीन का ऑप्शन डी यूएनडीपी क्या होगा इसका राइट आंसर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है question number nineteen. Question number nineteen दिया गया है हमारा, ऐसी अर्थव्यवस्था को क्या कहते हैं जिसका शेष विश्व से कोई संबंध नहीं होता? ऐसी अर्थव्यवस्था को क्या कहते हैं जिसका शेष विश्व से कोई संबंध नहीं होता? तो कौन सी अर्थव्यवस्था, ऐसी अर्थव्यवस्था पूछी गई है जिसका शेष विश्व से कोई संबंध नहीं होता। तो ऐसी अर्थव्यवस्था कौन सी अर्थव्यवस्था है, उस अर्थव्यवस्था को क्या कहते हैं जिसका शेष जो विश्व होता है उससे कोई क्या होता है, संबंध नहीं होता, कोई भी रिलेशन नहीं होता, बिलोंग नहीं करता। कौन सी ऐसा अर्थव्यवस्था है, उस अर्थव्यवस्था को क्या कहते हैं? ऐसी अर्थव्यवस्था कौन सी है जिसका शेष विश्व से कोई संबंध नहीं होता? चलिए ऑप्शन ए अब हमारा समाजवादी अर्थव्यवस्था, ऑप्शन बी संवर्त बंद अर्थव्यवस्था, ऑप्शन सी मुक्त अर्थव्यवस्था, ऑप्शन डी मिश्रित मिश्रित अर्थव्यवस्था। क्वेश्चन नाइनटीन का जो राइट आंसर होगा, क्वेश्चन नाइनटीन का ऑप्शन बी क्या है हमारा राइट आंसर है। तो ऐसी अर्थव्यवस्था कौन सी अर्थव्यवस्था होती है? तो वो अर्थव्यवस्था जो होती है वो कौन सी, संवर्त या फिर बंद अर्थव्यवस्था होती है जिसका शेष विश्व से कोई संबंध नहीं होता। तो क्वेश्चन नाइनटीन का ऑप्शन बी क्या है, राइट आंसर है। तो संवर्त या फिर बंद अर्थव्यवस्था वो अर्थव्यवस्था होती है जिसका शेष विश्व से कोई संबंध नहीं होता। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है हमारा, question number twenty. Question number twenty है अब हमारा, किसी अर्थव्यवस्था में क्षेत्रों को सार्वजनिक और निजी में किस आधार पर वर्गीकृत किया जाता है? क्वेश्चन ट्वेंटी, किसी अर्थव्यवस्था में क्षेत्रों को सार्वजनिक और निजी में किस आधार पर वर्गीकृत किया जाता है? किसी अर्थव्यवस्था में क्षेत्रों को क्या सार्वजनिक और निजी में किस आधार पर वर्गीकृत किया जाता है? तो बताइए, जो अर्थव्यवस्था है उसे जो क्षेत्र होता है, एरिया होता है, उसमें सार्वजनिक और निजी में किस कौन सा आधार पर क्या किया जाता है, क्लासिफिकेशन या फिर उसका वर्गीकरण किया जाता है, वर्गीकृत किया जाता है। तो वो आधार पूछा गया है कि कौन से आधार पर सार्वजनिक और निजी क्षेत्र की जो अर्थव्यवस्था होती है उसे वर्गीकृत किया जा सकता है या किया जाता है। ऑप्शन ए कच्ची सामग्रियों का प्रयोग, ऑप्शन बी आर्थिक गतिविधियों का स्वरूप, ऑप्शन सी उद्यमों का स्वामित्व, ऑप्शन डी रोजगार की शर्तें। ऑप्शन डी क्या है हमारा? रोजगार की शर्तें। तो क्वेश्चन ट्वेंटी का जो राइट आंसर होगा ऑप्शन सी उद्यमों का स्वामित्व। उद्यमों का स्वामित्व क्या है इसका राइट आंसर होगा। क्वेश्चन ट्वेंटी का ऑप्शन सी उद्यमों का स्वामित्व इसका राइट आंसर है। क्वेश्चन ट्वेंटी का ऑप्शन सी उद्यमों का स्वामित्व क्या इसका राइट आंसर है। तो जो क्वेश्चन था हमारा ट्वेंटी, इसमें पूछा गया था किसी अर्थव्यवस्था में क्षेत्रों को सार्वजनिक और निजी में किस आधार पर वर्गीकृत किया जाता है। तो किस आधार पर वर्गीकृत किया जाता है? उद्यमों का स्वामित्व में इसका राइट आंसर होगा। क्वेश्चन ट्वेंटी का ऑप्शन सी हमारा राइट आंसर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है हमारा? Question number twenty one. Question number twenty one दिया गया है, भारत की राष्ट्रीय आय में सर्वाधिक योगदान है। भारत की राष्ट्रीय आय में सर्वाधिक योगदान है। तो जो भारत की राष्ट्रीय आय में जो सर्वाधिक योगदान है वो किसका है, कौन से क्षेत्र का योगदान माना जाता है? किसमें? जो भारत की जो राष्ट्रीय आय है, नेशनल इनकम है, उसमें जो सबसे ज़्यादा ये योगदान है वो कौन से क्षेत्र का योगदान माना जाता है? किसमें? जो इंडिया की नेशनल इनकम है उसमें योगदान पूछा गया है। तो चलिए ऑप्शन ए है क्या हमारा? कृषि क्षेत्र का, ऑप्शन बी विनिर्माण क्षेत्र का, ऑप्शन सी व्यापार क्षेत्र का, ऑप्शन डी बैंकिंग क्षेत्र का। तो कौन से क्षेत्र का जो सर्वाधिक योगदान है किसमें? राष्ट्रीय आय में, भारत की जो राष्ट्रीय आय है उसमें जो सर्वाधिक योगदान है वो कौन से क्षेत्र का है? तो कौन से क्षेत्र का होता है? विनिर्माण क्षेत्र का। क्वेश्चन ट्वेंटी वन का ऑप्शन बी क्या है? राइट आंसर है। तो विनिर्माण क्षेत्र का सबसे अधिक योगदान होता है भारत की राष्ट्रीय आय में। तो क्वेश्चन ट्वेंटी वन का ऑप्शन बी क्या है? राइट आंसर है। तो विनिर्माण क्षेत्र का सबसे ज़्यादा क्या होता है? योगदान होता है किसमें? भारत की जो नेशनल इनकम होती है, राष्ट्रीय इनकम होती है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। अब हम question number twenty two. Next question क्या है? अब हमारा क्वेश्चन ट्वेंटी टू दिया गया है, भारत की राष्ट्रीय आय का प्रमुख स्रोत है। क्वेश्चन ट्वेंटी टू में पूछा गया है भारत की राष्ट्रीय, जो ये क्वेश्चन था हमारा क्वेश्चन ट्वेंटी वन, ये क्वेश्चन आपके लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। क्वेश्चन ट्वेंटी वन जो क्वेश्चन होगा ये क्या है आपके लिए? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। क्वेश्चन ट्वेंटी वन आपके लिए इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है। क्वेश्चन ट्वेंटी वन, ये क्वेश्चन आपका इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है। तो जो राष्ट्रीय, जो नेशनल इनकम होती है भारत की, वो सर्वाधिक कहाँ से होती है? तो वो विनिर्माण क्षेत्र जो है इसका राइट आंसर है। तो विनिर्माण क्षेत्र से सबसे ज़्यादा योगदान होता है किसमें? राष्ट्रीय इनकम यानी कि नेशनल इनकम में जो भारत की योगदान किसका सबसे ज़्यादा होता है? विनिर्माण क्षेत्र का। तो ये इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है आपके लिए, इस क्वेश्चन को आप रट लीजिए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू। क्वेश्चन है हमारा ट्वेंटी टू, भारत की राष्ट्रीय आय का प्रमुख स्रोत है। तो जो भारत की राष्ट्रीय आय है, नेशनल इनकम है, उसका जो प्रमुख स्रोत है वो क्या है? ऑप्शन ए कृषि क्षेत्र, ऑप्शन बी सेवा क्षेत्र, ऑप्शन सी उद्योग क्षेत्र, ऑप्शन डी व्यापार क्षेत्र। ऑप्शन डी क्या है इसका? व्यापार क्षेत्र। तो क्वेश्चन ट्वेंटी टू का जो राइट आंसर है हमारा ऑप्शन बी सेवा क्षेत्र। क्या होगा इसका राइट आंसर होगा सेवा क्षेत्र। क्वेश्चन ट्वेंटी टू का ऑप्शन बी क्या है? राइट आंसर है। तो जो भारत की राष्ट्रीय आय है, जो भारत की नेशनल इनकम है, वो कहाँ से? सेवा का जो क्षेत्र है वहाँ से ज़्यादा जो प्रमुख स्रोत है वो कौन सा है? सेवा क्षेत्र इसका प्रमुख स्रोत है। तो क्वेश्चन ट्वेंटी टू का ऑप्शन बी राइट आंसर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? Question number twenty three. Next जो क्वेश्चन है हमारा, अगला क्वेश्चन है ट्वेंटी थ्री, इसमें पूछा गया है योजना काल में राष्ट्रीय आय में किस क्षेत्र का योगदान घटा है? योजना काल में, योजना काल में राष्ट्रीय आय में किस क्षेत्र का योगदान घटा है? तो बताइए, वो क्षेत्र पूछा गया है जिसका योगदान जो है घटा गया है। तो वो क्षेत्र कौन सा है जिसमें राष्ट्रीय आय के क्षेत्र में क्या घटा है? योगदान घटा गया है। योगदान क्या हुआ? घट गया है। चलिए ऑप्शन ए क्या है? कृषि, ऑप्शन बी विनिर्माण, ऑप्शन सी परिवहन, ऑप्शन डी बैंकिंग। तो कौन सा क्षेत्र है जिसमें राष्ट्रीय आय का जो क्षेत्र था, जो राष्ट्रीय आय जिसमें की जाती थी, तो उसका जो क्षेत्र था वो क्या, जो योगदान का जो क्षेत्र था वो घटा है। तो कौन सा वो क्षेत्र है वो पूछा गया है जिसका योगदान जो है वो घट गया है किसमें? राष्ट्रीय आय या नेशनल इनकम में जो योगदान था वो कम हो गया, वो घट गया, तो वो क्षेत्र पूछा गया है। तो वो क्षेत्र कौन सा होगा? वो क्षेत्र है क्वेश्चन ट्वेंटी थ्री का ऑप्शन है कृषि, एग्रीकल्चर का वो क्षेत्र है जिसका योगदान क्या घट गया किसमें? नेशनल इनकम या राष्ट्रीय आय में। तो क्वेश्चन ट्वेंटी थ्री का ऑप्शन ए राइट आंसर है कृषि, इसका राइट आंसर होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या होगा? Question number twenty four.
क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर है अब हमारा। क्वेश्चन ट्वेंटी फोर में क्या पूछा गया है? वर्तमान में वर्तमान में भारत की राष्ट्रीय आय में किस क्षेत्र का सर्वाधिक योगदान है? वर्तमान में भारत की राष्ट्रीय आय में किस क्षेत्र का सर्वाधिक योगदान है? तो बताइए जो वर्तमान है, वर्तमान में जो भारत की जो इनकम, जो नेशनल इनकम है, वो कौन से क्षेत्र से सबसे ज़्यादा हो रही है, योगदान जो है सबसे ज़्यादा है, तो कौन सा वो क्षेत्र है, वो क्षेत्र पूछा गया है जिसमें एट प्रेजेंट टाइम, यानी कि जो वर्तमान चल रहा है हमारा प्रेजेंट टाइम में भारत की जो इनकम है, नेशनल इनकम, वो कौन से क्षेत्र से सबसे ज़्यादा हो रही है, योगदान दे रहा है, कौन सा वो क्षेत्र है जो सर्वाधिक योगदान कर रहा है किसका, नेशनल इनकम में, तो वो इस सोर्स, वो क्षेत्र आपसे पूछा गया है। ऑप्शन ए क्या है हमारा, कृषि। कृषि का तो योगदान आपका घट गया, अभी आपने देखा था जो पहले क्वेश्चन क्या है उसमें क्या था, कृषि का जो योगदान था वो घटा है। ऑप्शन बी उद्योग, ऑप्शन सी अवस्थापना, अवस्थापना, ऑप्शन डी सेवाएं। तो सेवाएं का जो क्षेत्र है, जो सेवा का क्षेत्र है, उससे सबसे ज़्यादा योगदान हो रहा है किसमें, भारत की नेशनल इनकम में। तो क्वेश्चन ट्वेंटी फोर का ऑप्शन डी क्या है, राइट आंसर है। तो सेवा का वो क्षेत्र है जिससे सबसे ज़्यादा क्या हो रही है, इनकम हो रही है। तो क्वेश्चन ट्वेंटी फोर का ऑप्शन डी राइट आंसर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव। क्वेश्चन कौन सा है अब हमारा, ट्वेंटी फाइव क्वेश्चन है। जैसे जैसे अर्थव्यवस्था विकसित होती है, जैसे जैसे अर्थव्यवस्था विकसित होती है, राष्ट्रीय आय में तृतीयक क्षेत्र का अंश। जैसे जैसे अर्थव्यवस्था विकसित होती है, राष्ट्रीय आय में तृतीयक क्षेत्र का अंश, तृतीयक क्षेत्र का अंश। जैसे जैसे क्या होती है, जो अर्थव्यवस्था विकसित होती है, तो राष्ट्रीय आय में जो तृतीयक क्षेत्र का अंश पूछा गया है, जो अंश होता है वो क्या होता है, घटता है या बढ़ता है।
तो जो अर्थव्यवस्था बढ़ेगी, अर्थव्यवस्था विकसित होती है तो राष्ट्रीय जो आय होती है उसमें जो तृतीयक क्षेत्र का अंश आपसे पूछा गया है। ऑप्शन ए घटता है तत्पश्चात बढ़ता है, ऑप्शन बी बढ़ता है तत्पश्चात घटता है, ऑप्शन सी बढ़ता जाता है, ऑप्शन डी घटता जाता है। ऑप्शन डी क्या है? घटता जाता है। तो क्वेश्चन ट्वेंटी फाइव का ऑप्शन सी क्या है? बढ़ता जाता है। क्या करता जाता है? बढ़ता जाता है। तो जो जैसे जैसे क्या होती है, जो अर्थव्यवस्था विकसित होती है तो राष्ट्रीय आय में जो तृतीयक क्षेत्र का जो अंश होता है वो क्या है? बढ़ता जाता है। तो क्वेश्चन ट्वेंटी फाइव का ऑप्शन सी क्या होगा? इसका राइट आंसर होगा। क्वेश्चन ट्वेंटी फाइव का ऑप्शन सी बढ़ता जाता है, इसका राइट आंसर होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स। क्वेश्चन है अब हमारा twenty six question number question twenty six में पूछा गया, नियोजन के आरंभ में 1950-1951 भारत के सकल घरेलू उत्पाद जीडीपी में प्राथमिक क्षेत्र, द्वितीयक क्षेत्र तथा तृतीयक क्षेत्र का योगदान उन्नीस सौ तिरानवे चौरानवे की कीमतों पर क्रमशः पचपन पॉइंट एक एक, तेरह पॉइंट तीन चार तथा उनतीस पॉइंट पाँच पाँच प्रतिशत था, जो 2014-15 के दौरान परिवर्तित होकर क्रमशः हो गया। नियोजन के आरंभ में 1950-51 भारत के सकल भारत के सकल घरेलू उत्पाद जीडीपी में प्राथमिक क्षेत्र, द्वितीयक क्षेत्र तथा तृतीयक क्षेत्र का योगदान उन्नीस सौ तिरानवे चौरानवे की कीमतों पर क्रमशः पचपन पॉइंट एक एक, तेरह पॉइंट तीन चार तथा उनतीस पॉइंट पाँच पाँच प्रतिशत था, जो दो हज़ार चौदह पंद्रह के दौरान परिवर्तित होकर क्रमशः हो गया। ऑप्शन ए ऑप्शन ए है हमारा सत्रह पॉइंट पाँच परसेंट, इकतीस पॉइंट आठ परसेंट, पचास पॉइंट सात परसेंट। ऑप्शन बी बाईस पॉइंट एक परसेंट, छब्बीस पॉइंट नौ परसेंट, इक्यावन point zero percent. Option C twenty two point two percent, twenty one point आठ percent, fifty six point zero percent. Option D बाईस पॉइंट आठ परसेंट, चौंतीस पॉइंट पाँच परसेंट, बयालीस पॉइंट सात परसेंट। तो जो क्वेश्चन है हमारा ट्वेंटी सिक्स, इसका जो राइट आंसर होगा ऑप्शन ए seventeen point five percent, इकतीस पॉइंट आठ परसेंट और पचास पॉइंट सात परसेंट क्या इसका राइट आंसर होगा। तो जो दौरान थी 2014-15 के जो दौरान परिवर्तित होकर जो क्रमशः हो गया, तो क्रमशः क्या हो गई? सत्रह पॉइंट पाँच परसेंट, इकतीस पॉइंट आठ परसेंट और पचास पॉइंट सात परसेंट। तो क्वेश्चन ट्वेंटी सिक्स का ऑप्शन है क्या है? राइट आंसर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? Question number twenty seven. Question number है अब हमारा ट्वेंटी सेवन, देश में राष्ट्रीय देश में राष्ट्रीय न्यायादर्श एनएसएस की स्थापना कब हुई? क्वेश्चन ट्वेंटी सेवन में पूछा है देश में राष्ट्रीय न्यायादर्श एनएसएस की स्थापना कब हुई? तो बताइए जो देश में जो राष्ट्रीय न्यायादर्श थी उसमें एनएसएस की स्थापना पूछी गई है। तो जो एनएसएस है उसकी स्थापना कब हुई थी? ऑप्शन ए उन्नीस सौ उनचास ईस्वी, ऑप्शन ए क्या है हमारा उन्नीस सौ उनचास ईस्वी, ऑप्शन बी उन्नीस सौ पचास ईस्वी, ऑप्शन सी उन्नीस सौ इक्यावन ईस्वी, ऑप्शन डी उन्नीस सौ छप्पन ईस्वी, उन्नीस सौ छप्पन ईस्वी। तो क्वेश्चन जो था हमारा ट्वेंटी सेवन, इसमें पूछा गया था देश में राष्ट्रीय न्यायादर्श एनएसएस की जो स्थापना थी वो कब की गई, कब हुई थी जो स्थापना पूछी गई है। तो जो स्थापना हुई थी क्वेश्चन ट्वेंटी सेवन का ऑप्शन बी उन्नीस सौ पचास ईस्वी क्या है इसका राइट आंसर है। क्वेश्चन ट्वेंटी सेवन का ऑप्शन बी उन्नीस सौ पचास ईस्वी क्या होगा इसका राइट आंसर है। तो देश में राष्ट्रीय न्यायादर्श एनएसएस की जो स्थापना हुई थी वो उन्नीस सौ पचास ईस्वी में हुई थी। तो क्वेश्चन ट्वेंटी सेवन का ऑप्शन बी क्या है राइट आंसर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या होगा? Question number twenty eight, question number है ट्वेंटी एट, केंद्रीय सांख्यिकी संगठन सीएसओ की स्थापना कब हुई? केंद्रीय सांख्यिकीय संगठन सीएसओ की स्थापना कब हुई? सीएसओ की स्थापना पूछी गई है, तो स्थापना जो है वो कब हुई थी? तो केंद्रीय सांख्यिकी संगठन सीएसओ की जो स्थापना हुई थी वो कब हुई थी? उन्नीस सौ पचास ईस्वी में, उन्नीस सौ इक्यावन ईस्वी में, उन्नीस सौ बावन ईस्वी में, उन्नीस सौ छप्पन ईस्वी में। तो कब किसकी स्थापना पूछी गई है? केंद्रीय सांख्यिकी संगठन सीएसओ की स्थापना पूछी गई है। तो क्वेश्चन ट्वेंटी एट का ऑप्शन भी क्या है? उन्नीस सौ इक्यावन। तो उन्नीस सौ इक्यावन ईस्वी में किसकी स्थापना की गई थी? जो केंद्रीय सांख्यिकी है संगठन सीएसओ है उसकी जो स्थापना हुई थी वो उन्नीस सौ इक्यावन ईस्वी में हुई थी। तो क्वेश्चन ट्वेंटी एट का ऑप्शन बी क्या है राइट आंसर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या होगा? Question number twenty nine.
क्वेश्चन कौन सा है अब हमारा? ट्वेंटी नाइन क्वेश्चन दिया गया है, राष्ट्रीय आय है, राष्ट्रीय आय है, तो जो राष्ट्रीय आय है वो पूछा गया है। तो राष्ट्रीय आय है ऑप्शन ए बाजार मूल्य पर निबल राष्ट्रीय उत्पाद, ऑप्शन बी उत्पादन लागत पर निबल राष्ट्रीय उत्पाद, ऑप्शन सी बाजार मूल्य पर निबल देशीय उत्पाद, ऑप्शन डी उत्पादन लागत पर निबल देशीय उत्पाद, उत्पादन लागत पर निबल देशीय उत्पाद। तो राष्ट्रीय आय पूछी गई है, तो जो राष्ट्रीय आय है वो क्या है? क्वेश्चन ट्वेंटी नाइन में पूछा गया राष्ट्रीय आय है, तो जो राष्ट्रीय आय है वो क्या है? उत्पादन लागत पर निबल राष्ट्रीय उत्पाद, उत्पादन लागत पर निबल राष्ट्रीय उत्पाद। क्वेश्चन ट्वेंटी नाइन का ऑप्शन बी इसका राइट आंसर है, उत्पादन लागत पर निबल राष्ट्रीय उत्पाद जो होगा इसका राइट आंसर होगा। क्वेश्चन ट्वेंटी नाइन का ऑप्शन बी क्या है? राइट आंसर है। तो राष्ट्रीय आय पूछी गई है, तो राष्ट्रीय आय क्या है? उत्पादन लागत पर निबल राष्ट्रीय उत्पाद। क्वेश्चन ट्वेंटी नाइन का ऑप्शन बी इसका राइट आंसर है। चलिए नेक्स्ट और लास्ट क्वेश्चन है हमारी आज की क्लास का, आज की इको की क्लास का कौन सा लास्ट क्वेश्चन है। कल से आपको ज्योग्राफी की क्लासेस मिलेगी, तो दो दिन क्या है आपको, दो दिन क्लासेस मिला करेगी ज्योग्राफी की। क्वेश्चन ट्वेंटी नाइन का ऑप्शन भी क्या है? इसका राइट आंसर है उत्पादन लागत पर निबल राष्ट्रीय उत्पाद। तो राष्ट्रीय आय क्या है? उत्पादन लागत पर निबल राष्ट्रीय उत्पाद। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन और लास्ट क्वेश्चन है हमारे आज की क्लास का, क्वेश्चन नंबर थर्टी। कौन सा क्वेश्चन है ये? थर्टी क्वेश्चन है अब हमारा, जो कि लास्ट क्वेश्चन बचता है। भारत की राष्ट्रीय आय अनुमानित होती है, भारत की राष्ट्रीय आय अनुमानित होती है, भारत की राष्ट्रीय आय अनुमानित होती है। ऑप्शन ए योजना आयोग द्वारा, ऑप्शन बी वित्त मंत्रालय द्वारा, ऑप्शन सी केंद्रीय सांख्यिकी संगठन द्वारा, option D Reserve Bank of India द्वारा, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया द्वारा। तो क्वेश्चन थर्टी का जो राइट आंसर है, क्वेश्चन थर्टी का ऑप्शन सी क्या है हमारा? केंद्रीय सांख्यिकी संगठन द्वारा। क्वेश्चन थर्टी का ऑप्शन सी क्या होगा? राइट आंसर है। तो केंद्रीय सांख्यिकी संगठन द्वारा इसका राइट आंसर है। क्वेश्चन थर्टी का ऑप्शन सी हमारा राइट आंसर होगा। तो भारत की राष्ट्रीय आय अनुमानित होती है केंद्रीय सांख्यिकी संगठन द्वारा। क्वेश्चन थर्टी का ऑप्शन सी क्या होगा? इसका राइट आंसर है। चलिए बच्चों, अब आपको जीके की क्लासेस भी मिलना स्टार्ट होगी। आज आपकी पहली, आज आपको क्या फर्स्ट क्लास मिलेगी, किसकी? जीके की क्लासेस आपको मिलना शुरू हो जाएगी। अब आपको जीके भी कराई जाएगी। तो जीके की आपको वीक में एक दिन आपको क्लासेस होगी, वो भी महा मैराथन क्लास में आपको जीके जब से आपका नोटिफिकेशन निकला है तब से लेके जब तक आपका जीके जो है आपको तब तक की कराई जाएगी, जब तक आपका एग्ज़ाम नहीं हो पाता तब तक आपको क्या जीके की जो क्लास है वो कंटिन्यू आपको मिलेगी। लेकिन वो वीक में फ़िलहाल अभी वन वीक में क्या मिलेगी आपको, वन डे मिलेगी। वीकली आपको एक क्लासेस मिलना स्टार्ट होगी, वो भी आपको महा मैराथन क्लासेस मिलेगी। महा मैराथन क्लास होगी आपकी जीके की। तो उसे क्लास को भी आप डेली उस क्लास को क्या करना है आपको करना है, जब भी आपको वो क्लास मिले वीक में। फिलहाल आपकी जो फर्स्ट क्लास होगी वो आज होगी, उसके बाद संडे टू संडे आपकी क्लासेस होया करेगी, वो भी महा मैराथन क्लास आपको मिलेगी। महा मैराथन क्लास होगी आपकी जीके की, तो क्लास करना आप ना भूलें, उस क्लास को भी आप देखें। चलिए, अगर आपको क्लासेस अच्छी लग रही हो तो वीडियो को आप लाइक कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और यूट्यूब चैनल parikshasahpathi को सब्सक्राइब करके रखें। Thank you.